मेरे चैनल में स्वागत है तो दोस्तों आज का जो वीडियो है काफी ज्यादा स्पेसल होने वाला है स्पेसल क्यों वो वीडियो में आपको आगे पताच चलेगा आज जा रहे हैं अवर डेंटल मैडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल जो आपका जमसेतपूर में है और जमसेतपूर के काफी नजदीक है ये और इस कॉलेज का जो प्रिविएस वीडियो है और पूरा जो डिटेल है इस कॉलेज के बारे में उसका वीडियो मैंने आई बटन में दिया हुए है और डिस्क्रिप्सन में भी लिंक दिया हुए है आ और आज जाएंगे hostel का विजिट करने और दिखाएंगे कि hostel किस तरह से है और किस तरह से वहाँ पर रहने का व्यवस्ता है यह पूरा आज इस वीडियो में कवर करेंगे तो चलिए बढ़ते हैं और बोलना चाहे हैं कि अगर वीडियो में नए हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ सेर करें क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलता रहेगा तो चलिए बढ़ते हैं मैडिकल कॉलेज के और तो दोस्तों ये है आवद डेंटल मेडिकल कॉलिज का जो में गेट है वो है और ये जमसितपूर के काफी नजदिक है और NH33 के जस्ट बगल में है और इसी के अंदर है मेडिकल कॉलिज, होस्टल और होस्पिटल तीनों इसी पॉंडरी के अंदर है तो चले आज विजिट अगल में है बॉइस होस्टल और गल्स होस्टल दोने एक ही साथ है चुकि हम उपर है इसलिए विडियो उपर से लिया जा रहा है तो चलिए नीचे चलते हैं नीचे से दिखाते हैं तो यह जो आप लेप साइड देख रहे हैं यह पूरा होस्पिल का एरिया है और जो स्टार बने हुए हैं और यह जो सामने दिख रहे हैं यही जो रास्ता है वह आपका डायोड ऑर जाता है और यहाँ पर जो आप सामने जन्रेटर देख रहे हैं जो यहाँ पे इस तरह से है generator क्योंकि यहां पे DVC line है और जिस वज़े से यहां पे power cut-off होते रहता है और इसी लिए इस power का भरपाई करने के लिए यहां पे generator की व्यवस्ता किया गया है और यह जो location है अवर dental college वो काफी अच्छा जगहें पे हैं और यह है वॉस्ता होस्टल और इसी के जस्ट बगल में है गल्स होस्टल तो चुकि हम लोग गल्स होस्टल के तरफ जा नहीं सकते हैं तो चलिए बॉस्ता होस्टल को दिखाते हैं कि किस तरह से है तो चलिए अंदर चलते हैं और दिखाते हैं कि यह किस तरह स और वाइस होस्टल का नीचे का नजा रहा है तो चलिए सीडियों से ऊपर चड़ते हैं और दिखाते हैं कि उपर किस तरह से है तो चलिए बढ़ते हैं आगे तो दोस्तों हम लोग उपर की ओर आ चुके हैं और उपर का जो गल्यारा है वो इस तरह से है और चलिए चलते हैं और दिखाते हैं कि रूम किस तरह से है और रूम के अंदर हम लोग पहुंच चुके हैं हाला कि वहां पर वीडियो करना अलाओने था जिस वज़े से आपको प व्यस्त मेजर आ रहा होगा तो चलिए आपको दिखाते हैं कोई फ्रेश रूम जिसमें स्टुडेंट नहीं रहते हैं और यह उस समय का पिक था जब यह हॉस्टल नया नया बना हुआ था तब उस समय इस जो यहां का रूम है काफी व्यवस्तित रूप से था तो चलिए देख रहे हैं यह रूम है और डेंटल मैडिकल कॉलिज का और यह उस समय का पिक है जब स्टुडेंट्स यहां पर नहीं आया हुए थे जिस वज़े से यह जो रूम है काफी व्यवस्तित रूप से मैजर आ रहा है आई होप कि आपको यह जितना भी है हॉस्टल का जो लोक और साइड है तो चलिए अंदर का नजारा दिखाते हैं कि किस तरह से दिखते और जो अवद डेंटल मैइडिकल कॉलेच का जो गाफेटीरिया है वह किस तरह से तो चलिए अंदर विजेट करते हैं तो अंदर कुछ इस तरह से काफिय अच्छा is describe करें और जितना हो सके दोस्तों के साथ सेर करें और दोस्तों बोलना चाहें कि जो मनिपाल टाड़ा मैडिकल कॉलिज का जो विडियो है आपको आगी मिलेगा तो विडियो को सब्सक्राइब किजिए अगर आपने नहीं किया है क्या ऐसे ही विडियो आपको मिलता रहेगा तो चलिए बढ़ते हैं नक्ष विडियो की और मिलते हैं नक्ष विडियो के साथ